तो जो भी पूछना है।
हमारे साथ कांग्रेस की महासचिव priyanka gandhi. Priyanka Gandhi जी, आज Rahul Gandhi के हेलीकॉप्टर की तलाशी हुई है, क्या कहना चाहेंगे?
ये तो हमेशा होती रहती है, चुनाव में होता है, ये करते हैं तलाशी। हिमाचल में भी हमारे हमारे साथ किया था, वो करते हैं, चुनाव आयोग करता है, पता नहीं मोदी जी का करते हैं कि नहीं, लेकिन दूसरों का तो करते हैं।
मैम एक छोटा सा, हाँ एक छोटा सवाल है कि मैम, विपक्ष की तरफ से आप एक ऐसी नेता हैं जो प्रधानमंत्री जो भी भाषण देते हैं एक एक इशू पर इशू बेस्ड आप रिबटल दे रही हैं, तो जिस तरह से उन्होंने मीट मछली की बात की या जिस तरह से वो कह रहे हैं चार सौ पार है, विपक्ष लड़ाई में नहीं, उस पर क्या कहेंगे आप?
मैंने कहा अपने भाषण में कि ये चुनाव मीट मछली का चुनाव नहीं है, ये चुनाव लोगों की ज़रूरतों का चुनाव है।
जी हम्म
महंगाई हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है, बेरोज़गारी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है, इसके बारे में क्या जवाब है इनका?
हम्म
जब ये जवाब दे नहीं पा रहे हैं, कुछ किया नहीं है इन चीज़ों के बारे में, तभी तो ये बातें उठ रही हैं।
तीसरी बार वो कह रहे हैं कि अब नहीं मैम, इसलिए मैं आपसे बात करूँ, कह रहे हैं तीसरी बार भी उन्हीं की सरकार बन रही है, प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं।
और आप लोग भी इन्हीं को उछालते हो। कौन कह रहा है? जनता से पूछिए, जनता क्या कहती है, जनता से पूछिए ना।
आपको क्या मैम, आपको क्या पब्लिक का मूड क्या लग रहा है? आपने तमाम रैलियां की हैं आप।
मुझे तो पब्लिक का मूड लगता है कि ऊब चुके हैं और परिवर्तन चाहते हैं, क्योंकि जनता भी ये सब नहीं सुनना चाहती।
जी।
जनता चाहती है कि अब अपनी जो समस्याएं हैं उनका समाधान हो। और दस साल हो गए हैं, बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, तमाम जो समस्याएं हैं, जनता का जो संघर्ष है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और चाहे जो भी जिस तरह से कमाने की कोशिश कर रहा है, चाहे खेती में चाहे कुछ भी हो, वो पूरा कर नहीं पा रहा है। तो मुश्किलें बहुत बढ़ चुकी हैं और लोग अब ये नहीं चाहते कि उनको इधर उधर की बातें हम बताएं और उनका ध्यान भटकाया जाए। लोग चाहते हैं कि उनकी जो समस्याएं उनका समाधान किया जाए।
मैम, दस साल पहले रोजगार की बात की थी, दो करोड़ रोजगार देंगे, उसके बाद आप पेंशन की बात की थी, लोगों का को घर देने की बात की, हर घर में जल देने की बात की, नल देने की बात की। आप
दिया क्या, दिया क्या बताइए, आप बताइए, दिया क्या, दिया क्या? वो पंद्रह लाख रुपए खाते में आए, वो दो करोड़ रोजगार मिले, कुछ नहीं दिया। तो परिस्थितियां तो एकदम अलग है ना। परिस्थितियां ये हैं कि जितने भी आपने वादे किए उनको आपने पूरा नहीं किया। हाँ, इवेंट खूब हुए, जी ट्वेंटी हुआ, ये हुआ, वो हुआ, तमाम प्रधानमंत्रियों ने, राष्ट्रपतियों ने कहा कि भाई मोदी जी बहुत महान हैं, ये सब, ये सब हुआ, ये सब हुआ। लेकिन जनता के जीवन में जो उसका रोज़ का संघर्ष है, जो किसान का संघर्ष है, श्रमिक का संघर्ष है, महिलाओं का संघर्ष है, उसमें क्या बदलाव आया? मैं हर हर सभा में पूछती हूँ कि भाई आपके जीवन में परिवर्तन आया कि नहीं आया, और जवाब हमेशा वही है कि नहीं आया, तरक्की नहीं हुई।
मैम राहुल जी पर, हाँ मैम खास तौर से राहुल जी पर खास तौर से जब आप देखिए तब उन पर पर्सनल अटैक भी बहुत ज्यादा होते हैं और वो लगातार आगे बढ़ते हैं, वो इन चीजों पर ध्यान नहीं देते। इसके पीछे आपको क्या लगता है, क्या रणनीति?
बिल्कुल नहीं।
किसकी रणनीति?
आप पर्सनल जो भी अटैक हो, जी जी
राहुल की रणनीति की? राहुल जी की रणनीति, राहुल की ये रणनीति नहीं है। देखिए, एक स्वभाव होता है, कुछ इंसान अपना ध्यान जो है अपने काम पे रखते हैं और कुछ बातों पे रखते हैं, कुछ दिखावे पे रखते हैं।
जी।
किसी की असली श्रद्धा होती है, किसी की नकली श्रद्धा होती है। अब भैया की श्रद्धा असली है इस देश के लिए, इस देश की जनता के लिए। भैया का ध्यान अपने काम पे रहता है और उनको बिल्कुल कोई परवाह नहीं है कि कोई उसके बारे, उनके बारे में क्या कहे क्या नहीं कहे। भाई बहुत साल हो गए हैं, अब तो जनता भी पहचान रही है कि जितनी चीज़ें उन्होंने कही सब गलत थी, सब इतने बड़े झूठ थे, चाहे उनकी पढ़ाई के बारे में, चाहे उनके बारे में इतने बड़े झूठ थे। अब तो जनता खुद देख रही है। तो ये चीज़ें जो है ना, ये समय के साथ सब सच्चाई आगे आ जाती है। यही हमारे धर्म की परंपरा है, हमारे देश की परंपरा है, हमारी पुरानी सामाजिक परंपरा है कि जो सत्य है उसी का जीत होता
मेरा आखिरी सवाल में पूरे कांग्रेस के लोग भी और देश के लोग जानना चाहते हैं, अमेठी रायबरेली से चुनाव लड़ेंगे क्या आप लोग?
है। आखिरी सवाल आप बाद में।
प्लीज बस यहीं पे, यहीं पे, यहीं पे, यहीं पे। Sir thank you. तो priyanka gandhi जी थी, कह रही थी कि प्रधानमंत्री ने जितने भी वादे किए हैं अब तक उनमें से कोई वादा पूरा नहीं किया और ये देश की जनता आप जान गई। Rahul Gandhi पर जो पर्सनल अटैक होते हैं उसको लेकर के भी priyanka gandhi ने ये बात कही है कि Rahul Gandhi पर जितने भी हमले होते हैं वो उसका जवाब नहीं देते, क्योंकि वो काम में भरोसा रखते हैं, प्रचार में भरोसा नहीं रखते। तो ये अलवर में, दौसा में priyanka gandhi ने News18 इंडिया से एक्सक्लूसिव बातचीत की है, उसमें तमाम मुद्दों पर बोला है और इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह से Rahul Gandhi के हेलीकॉप्टर की तलाशी ली है उस पर भी उनका कहना था कि ये जो तलाशी हुई है ये पहली बार नहीं हुई है और क्या प्रधानमंत्री की भी तलाशी होती है, क्या इलेक्शन कमीशन इस तरह की बात करता है, ये भी priyanka gandhi ने कहा है। तो कुल मिलाकर के जो ये priyanka gandhi का राजस्थान का दौरा है उसमें प्रधानमंत्री पर, बीजेपी पर जमकर हमला बोला है।